Hello friends, welcome back to my channel JSSC WALLAH। कैसे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और आज हम लोग JSSC CGL का ECONOMICS क्लास करने वाले, ठीक है। किसी भाई लोग का कमेंट आ रहा था कि ECONOMICS का नहीं कराते क्वेश्चन, क्योंकि ECONOMICS से दो से तीन चार चार सवाल पूछ ले जाते हैं, ठीक है। और लोग एक सौ ECONOMICS छोड़ के जाते हैं कि चलो तीन चार साल का बात हो, देख लेंगे वहीं पे, जो जो होगा देखा जाएगा। लेकिन दोस्तों अब यदि एसओ का सपना सोच रखे हुए हैं ना, तो आपको कुछ छोड़ के जाना नहीं पड़ेगा। ECONOMICS पढ़ना ही होगा, लेकिन हल्के में ऊपर पर क्यों ना पढ़े, लेकिन जरूर पढ़ना आपको, ठीक है। हालांकि ECONOMICS से तो करंट अफेयर से पार्ट उसमें कवर हो जाता है, बजट वगैरह पूछ देता है उसे, लेकिन एक से दो, दो तीन सवाल इस पर बन जाते हैं, ठीक है। तो चलिए ECONOMICS का क्लास फर्स्ट हम लोग करने वाले हैं, और हम लोग मनी और BANKING से रिलेटेड देखेंगे पहला क्लास, और इसे रिलेटेड करते चले जाएंगे पार्ट। अभी छब्बीस से सत्ताईस क्वेश्चन हो गए यहाँ पे, ठीक है। उसके उससे आगे बढ़ाएंगे, और अभी एग्जाम तो दो तीन महीना तो काफ़ी लेट, तब तक ECONOMICS कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों जो पहली बार चैनल को विजिट किए तो आपको पता नहीं होगा शायद कि जो हम क्वेश्चन करवाते हो एग्जाम में काफ़ी हिट करता है यहाँ से, ठीक है। JSSC JE में हो चुका है, देखने को ऐसा मिला है। दूसरी बात, अभी कल ही एग्जाम हुआ था बिहार सचिवालय का, जो पाँच तारीख को जो एग्जाम हुआ था कल, जो कि कैंसिल हुआ था, उसमें देखिएगा बीस क्वेश्चन हमको मिला था, मतलब जो लड़का को दिया था सब क्वेश्चन तो नहीं दे पाया, याद नहीं हो पाता है ना, ऑब्वियस बात है, किसी को याद नहीं रहता है। तो ये ऑब्वियस बीस क्वेश्चन दिया तो उसमें से सत्रह क्वेश्चन दिखा दिए आप लोग को कि हाँ मेरा क्लास से है। तो इसका कहने का मतलब ये हम तारीफ अपने आप नहीं करें कि मेरा क्लास है, ये बात नहीं है। हम आप लोग को कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहते हैं कि जो हम करवा रहे हैं ना सफिशियंट है। यदि रेगुलर बेसिस पे देखते हैं तो आपको कहीं दिक्कत नहीं होने वाला है, लेकिन वही है कि रेगुलर देखिएगा तब। अभी इसमें देखिएगा, फिर किसी और का देख लीजिएगा, फिर किसी और का उत्तर नहीं होगा, फिर उसका गारंटी नहीं लेते हैं। हाँ रेगुलर बेसिस पे मेरा देख रहे हैं तो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है। उम्मीद करते हैं कि CGL में भी ऐसे देखने को मिले, जो क्वेश्चन करवा रहे हैं वहीं से आ जाए, क्योंकि मेरा टारगेट यही है, ठीक है। आखिर लोगों को विश्वास दिलाना चैनल के बारे में, तो कैसे होगा यही क्वेश्चन, जब क्वेश्चन भिड़ेगा एग्जाम में आएगा कि करवाया गया क्वेश्चन, वो करवाया तो वहाँ क्वेश्चन में आ गया, तभी तो चैनल को ग्रो करता है कि हाँ ये जो करवा सफिशिएंट करवा रहा है। मेरा यही टारगेट है दोस्तों, ठीक है। और ये ठगने ठुगने वाला कोई बात है नहीं इसमें, ठीक है। ठगने की क्या बात है दोस्तों, फिर ना तो कोई पैसा लेते ना कुछ और लेते हैं, बस एज ए बड़े भाई के नाते आप लोग को हेल्प करना और कुछ नहीं। बाकी आपको सपोर्ट प्यार रहा तो बहुत आगे निकल जाएंगे और कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए तो ECONOMICS का हम लोग CLASS-1 देखने वाले हैं, तो रेगुलर बेसिस पे इसका पीडीएफ दे देंगे हम, ठीक है। इसका ये JSSC WALLAH करके telegram चैनल, उसमें पीडीएफ, आप पीडीएफ में थोड़ा लेट लेट हो जाता है कभी कभी, दिल पे मत लिया कीजिए, ठीक है, कि पीडीएफ नहीं दे रहा पता नहीं ऐसे ऐसे, भाई तो ऐसा थोड़ी है कि टाइम भूल भी जाते हैं। देखिए दोस्तों कभी कभी होता है ना कि वीडियो हम पहले अपलोड करें, बना लेते, शूट कर लेते हैं, ठीक है, फिर शेड्यूल कर देते हैं। जैसे मान ले रात को बनाते हैं वीडियो, सुबह का शेड्यूल कर देते हैं, तो वीडियो तो चला जाता है, लेकिन पीडीएफ telegram में डालना थोड़ा टाइम लगता है। तो जब जैसे जब सुबह उठते हैं सो के, जब देखते हैं वीडियो हो डल चुका है तो फिर याद आता है, फिर डाल देते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, मेरा मंशा नहीं है कि आपको पीडीएफ क्यों नहीं देंगे भाई, जब हम पहले बोल रखे हैं पीडीएफ देंगे, लेकिन हर चीज़ का पीडीएफ नहीं मिलेगा, ये बात है, लेकिन ये सब चीज़ का मिल जाएगा, ये सब चीज़ देने वाला पीडीएफ है, समझे ना। चलिए ठीक है दोस्तों, तो फिर बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं आज का सवाल क्या क्या है। चलिए बताइए, वेज एंड मीन्स, आपको क्वेश्चन दे देगा वेज एंड मीन्स एडवांस तरीका और साधन, बताइए एडवांस रेफर्स टू, तो वेज और मीन्स का मतलब क्या मतलब समझते हैं यहाँ पे। तो आपको चार ऑप्शन देख लीजिए, आराम आराम से पढ़ना, कोई जल्दी ना बात ही ना है। तो government getting temporary loan from RBI, government ways and means का मतलब यही होता है, ठीक है। वेज एंड मीन्स का मतलब होता है सरकार को आरबीआई से अस्थायी ऋण मिल रहा है, government getting temporary loan from RBI, उसी को बोलते हैं वेज एंड मीन। ये क्वेश्चन बन जाएगा तो आप देखते रह जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का प्रतीक क्या है? The symbol of Reserve Bank of India. तीसरा क्वेश्चन हो गया ये, दूसरा कहाँ चल गया फिर? पहला, हम्म, दूसरा, अच्छा, दूसरा गायब है ना, चलो कोई ना। The symbol of Reserve Bank of India बताइए, ये तो बता दीजिएगा। एक ताड़ के पेड़ से पहले बाघ है ना, a tiger before a palm tree, ये तो है पता ही आपको, बन जाता है इस टाइप का सवाल, ऐसा नहीं हल्के में लेना है। Which among the following open bank for all, which of the following is open bank for all small industry, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग छोटे उद्योग के लिए खुला है? छोटे उद्योग के लिए बताइए। चलिए नाबार्ड, कौन सा नाबार्ड होगा इसका आंसर? नाबार्ड उन्नीस सौ बिरासी में, ठीक है। नाबार्ड कौन उन्नीस सौ बिरासी में शिवारमन कमेटी के द्वारा, याद रखिए क्वेश्चन बना हुआ है, शिवारमन कमेटी कौन सा कमेटी के तहत बनाया गया था इसको, याद रखिए शिवारमन से याद रखना, शिवारमन कमेटी उन्नीस सौ बिरासी स्टेब्लिश ईयर। एक और क्वेश्चन बनता है कि नाबार्ड जो है कौन सा पंचवर्षीय योजना में लाया गया था जो कि आपको सीजीएल में पॉइंट बन सकता है, हिट कर सकता है एग्जाम। नाबार्ड कौन सा पंचवर्षीय योजना में लाया गया था, ठीक है। तो देखिए आपको याद कैसे रखना है, डेट याद नहीं करना, डेट हमको पत, आपको मान लीजिए डेट नहीं याद है तो कैसे याद रखिएगा, कैसे, जैसे आपको नहीं पता है, मान लीजिए पहला कब था उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, बहुत सारे चलते चले, तो उन्नीस सौ बयासी कैसे पता चलेगा? देखिए नाबार्ड काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, नाबार्ड में कितना स्पेलिंग लेटर है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स फाइव ईयर प्लान में। नाबार्ड कौन सा फाइव ईयर प्लान में, सिक्स फाइव ईयर प्लान में। उसी तरह इसरो, इसरो पूछ देगा, इसरो कौन सा पाँच ईयर प्लान है, इसरो तो फोर्थ ईयर प्लान में। इस तरह करके याद कीजिएगा दोस्तों तभी याद रहेगा, ऐसे भूल जाइएगा। देखिए नाबार्ड आप, आप कभी जिंदगी में नहीं भूलिएगा, NABARD six five year plan, ISRO fourth five year plan में, समझ रहे ना। आईडीबीआई की स्थापना किस, बताइए, आईडीबीआई वाज एस्टेब्लिश्ड ऑन, कब हुआ था एस्टेब्लिश बताइए।
आईडीबीआई इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस में। कब हुआ था दोस्तों? आईडीबीआई का इस्टेब्लिश हुआ था उन्नीस सौ ईस्वी में, पहला हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ में। चलिए, निम्नलिखित में से किस बैंक को पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से? आसान क्वेश्चन भाई, जो नहीं जानता हो, हालांकि जो नहीं जानता उसके लिए टफ है, लेकिन आपको पता होना चाहिए इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया किसको एसबीआई को पहले बोलते थे। 1955 से पहले ऐसे कुछ था, डेट आपको याद नहीं, ठीक है, कहाँ चल गया भाई। तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया किसको? एसबीआई को बोलते थे पहले, ठीक है। हार्ड करेंसी क्या है आपको बताना, कठिन मुद्रा क्या है। हार्ड करेंसी बताइए। एक currency which is paid for loan, ये मुद्रा जो ऋण के लिए भुगतान की जाती है। एक currency which is paid for gold, ये मुद्रा जो सोने के लिए भुगतान की जाती है। एक currency which is easy to access, ये मुद्रा जिसको उपयोग करना आसान होता है। तो हार्ड करेंसी यही होता है, ठीक है। हार्ड मतलब ये मत हो जाइए currency not easy to access, नहीं, उल्टा होता है। हार्ड करेंसी नाम से एक currency which is easy to access, ये मुद्रा, एक मुद्रा जिसका उपयोग करना आसान होता है, उसको बोलते हैं हार्ड करेंसी। क्या बोलते हैं उसको? उसको हार्ड करेंसी बोलते हैं। इसका आंसर हो जाएगा C. Who among the following is true, बताइए इसमें से ट्रू कौन है? ट्रू बताइए। पैसा एक अच्छा नौकर है, पैसा मनी इज गुड सर्वेंट, नहीं ये तो नहीं लगता है। Money is good servant but bad master, oh good servant but bad master. चलिए इस टाइप का क्वेश्चन आपको आ जाएगा तो क्या कीजिएगा, एक बार पढ़ा हुआ रहेगा ना तो शायद दिमाग में क्लिक करेगा। पैसा एक अच्छा नौकर है लेकिन बुरा मालिक है, तो इसका आंसर यही होगा, ठीक है। इसका आंसर बी हो जाएगा। पैसा एक अच्छा नौकर है लेकिन बैड बुरा मालिक है। Money is a good servant but bad master, B is the right answer. चलिए नाबार्ड रिलेटेड टू अभी बता दिए, नाबार्ड रिलेटेड, नाबार्ड का क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आता है दोस्तों। नाबार्ड किससे रिलेटेड है? एग्रीकल्चर एंड रूरल एरिया। देखें NABARD is related to agriculture and rural areas. Sivaraman committee उन्नीस सौ बिरासी, सिक्स फाइव ईयर प्लान में, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। चलिए हॉट मनी क्या होता है? हॉट मनी निम्नलिखित में से किसे हॉट मनी के रूप में जाना जाता है? बताइए, बताइए भैया। हॉट मनी के नाम बताइए किसको बोला जाता है? चलिए एफ पी आई या एफ डी आई या ए डी आर या जी डी आर। देखो एफ डी आई तो नाम सुने होंगे, क्या? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, फॉरेस्ट नहीं foreign sorry foreign direct investment, F D I foreign direct investment ये नहीं होता है। अच्छा एफ पी आई क्या होता है? इसका होता है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, लिख देते हैं यहाँ पे F O R E I foreign portfolio पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। हो सके एग्जाम में पूछ दे फुल फॉर्म याद रखिएगा। फॉरेन याद रखना है, पी से पोर्टफोलियो और आई से इन्वेस्टमेंट, इसी को बोलते हैं हॉट मनी। ठीक है, इसका डिटेल में बताएंगे कभी, ये सब पढ़िएगा ECONOMICS सब पता चल पाएगा हॉट डेफिनेशन। लेकिन हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट को हम लोग हॉट मनी के रूप में जानते हैं। ठीक है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा A. Cash reserve ratio C R R and open market operation are the tools of tools of cash reserve ratio and नगद आरक्षित अनुपात और खुले बाजार के संचालन के उपकरण है मौद्रिक नीति। क्या है? मॉनेटरी पॉलिसी, मतलब मॉनिटरी पॉलिसी या मतलब मौद्रिक नीति is the right answer. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन बैंकिंग सुधार, बैंकिंग सुधार से संबंधित है? Who among the following related to banking reform. देखिए आपका कमेटी से क्वेश्चन पक्का है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट लिख लीजिए एग्जाम में, एक सौ दस परसेंट हम बोल सकते हैं। एक कमेटी से क्वेश्चन बनना ही बनना है। आप किस कमेटी को देगा? कमेटी करना पड़ेगा, हम लोग लगभग तीस चालीस करना पड़ेगा तभी फंसेगा, क्योंकि क्या पता कौन पूछेगा और आपका एग्जाम भी एक शिफ्ट नहीं होने वाला, तीन तीन चार चार शिफ्ट में होने वाला है, समझ रहे हैं? तो समझ सकते हैं आप लोग कि पता नहीं आप पढ़ के जाइए कुछ और, और क्या आगे किस आपके शिफ्ट में कुछ और तो, तो आपको टारगेट में लेकर चलना पड़ेगा तीस चालीस। तो अभी बिहार में भी आया हुआ था सीजीएल का कल एग्जाम में, हमको याद नहीं है क्या दिया था, लेकिन आया हुआ था एक कमेटी से। बताइए बैंकिंग से कौन सा रिलेटेड कंपनी है? तो याद रखिएगा बैंकिंग से नरसिम्हा कमेटी, नरसिम्हा कमेटी बैंकिंग से रिलेटेड है। ठीक है, चलिए ई कॉम ई बैंकिंग मतलब ई का मतलब क्या होता है? ये तो बता, ये तो सबको बता देगा भाई। इस तरह क्वेश्चन आएगा तो मजा ही जाएगा ना, इसका मतलब इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग हो जाएगा। सी, निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक धन का एक उदाहरण है? Which among the following is example of optional money. अच्छा जी, ऑप्शनल मनी बोल रहे हैं ना। ऑप्शनल मनी देखिए करेंसी नोट तो होगा नहीं भैया, कॉइन सिक्के तो ऑप्शनल तो माने नहीं, कॉइन्स भाई कॉमन सेंस की बात है, कॉइन्स ऑप्शनल मनी होने से। बॉन्ड्स या चेक में बताइए क्या होगा? ऑप्शनल मनी किसको बोलते हैं, बॉन्ड्स या चेक? तो याद रखिएगा दोस्तों इसको बोलते हैं चेक, ऑप्शनल मनी को चेक बोलते हैं। ठीक है, cheque is the optional money, optional money. Green banking क्या मत, क्या समझते हैं? ग्रीन बैंकिंग मतलब आप लोग समझते होंगे कुछ। ग्रीन बैंकिंग मतलब क्या होता है? बैंकों द्वारा वानिकी का विकास, development of forestry by banks, green banking है। Financing of environment friendly project by bank, बैंकों द्वारा पर्यावरण के अनुकूल परियोजना। तो दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, ग्रीन बैंकिंग इसी को बोलते हैं, बैंकों द्वारा पर्यावरण के अनुकूल परियोजना, financing, financing of environment friendly project by banks, इसको बोलते हैं ग्रीन बैंकिंग बोलते हैं। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा बी। भुगतान घाटे के निरंतर संतुलन के कारण गिरती विनिमय दर वाली मुद्रा को कहा जाता है। Currency having a falling exchange rate due to continuing balance of payment deficit is called.
भुगतान घाटे के निरंतर संतुलन के कारण गिरती विनिमय दर वाले मुद्रा को क्या कहते हैं ना? ये नहीं बोल रहा है। A currency having a falling exchange rate due to continuing balance of payment deficit, उसको बोलते हैं सॉफ्ट करेंसी, नरम मुद्रा बोलते हैं। ठीक दोस्तों, याद रखिएगा, इसको नरम मुद्रा बोलते हैं, सॉफ्ट करेंसी। सभी राष्ट्रीयकृत बैंकों में जमा बचत पर ब्याज द्वारा निर्धारित किया जाता है। The interest on saving deposit in all nationalised bank is determined by, तो किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा। और क्या? RBI. When were fourteen Indian bank nationalise, important बहुत क्वेश्चन है। इंदिरा गांधी के टाइम पर चौदह बैंकों का नेशनल है राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो कब किया गया था बताइए? तो याद रखिएगा उस उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है, याद रखिएगा। कितना बैंकों का? चौदह बैंकों का, चौदह बैंकों का नेशनलाइज किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर, डेट याद रखिएगा सी। नाबार्ड का मतलब बताइए। नाबार्ड का मतलब बताना आपको पहले बता चुके हैं, शिवारमन कमेटी उन्नीस सौ बिरासी और सिक्स फाइव ईयर प्लान, तो इसका मतलब बता दीजिए, पढ़िए और बताइए। नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर, और आगे बताइए, इतना तो हिंट दे दिए। कृषि और ग्रामीण विकास के लिए नेशनल बैंक, ठीक है, national bank for agriculture and rural development, याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म। नाबार्ड बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ECONOMICS में। चीप मनी मीन्स मतलब अल्प ब्याज मुद्रा का अर्थ क्या होता है? चीप मनी बताइए। तो लो रेट इंटरेस्ट, आंसर तो लिखा ही हुआ है इसमें, लो रेट इंटरेस्ट को बोलते हैं चीप मनी, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा ए। RBI was RBI reserve bank का राष्ट्रीयकरण किस कब किया गया था बताइए? ऑप्शन नहीं देंगे आपको, बताना बिना ऑप्शन के साथ। एक सौ उन्नीस सौ अड़तालीस है तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। तो RBI of India, reserve bank of India was nationalise in, याद रखिएगा डेट उन्नीस सौ का बोलिए उन्नीस सौ उनचास, ठीक है। इसका मतलब इसका आंसर सी हो जाएगा। बैंक की कुल जमा then देनदारियों के लिए नगद रोक के अनुपात को कहा जाता है। The ratio of bank cash holding to its total deposit liabilities is called. The ratio of bank cash holding, अच्छा कैश रिजर्व, तो कैश रिजर्व रेशियो होगा नगद आरक्षित अनुपात, ये तो ऑप्शन से पता चल रहा है। सबसे अच्छा तरीका एक बैंक नुकसान से बच सकता है, बताइए कैसे बच सकता है बैंक अपने नुकसान होने से, कैसे अपने आप को बचा सकता है बैंक?
बताइए। The best way a bank can avoid loss is to, सबसे अच्छा तरीका एक बैंक नुकसान से बच सकता है कब? केवल बैंकों को ज्ञात व्यक्ति को उधार दे, ये तो क्या मतलब हुआ, ये कोई मतलब हुआ, ये कोई बात नहीं हुआ। ध्वनि संपार्श्विक स्वीकार करें, accept sound collateral. Give only short term loan, केवल अल्पकालिक इम्पॉसिबल है, ऐसे जरूरी नहीं है कि शॉर्ट टर्म के लिए देंगे तो आपको लॉस से कम बच नहीं। केवल बैंकों को पुराने ग्राहक को उधार दे, पुराने ग्राहक ऐसे थोड़ी होते, भेदभाव तो करना जरूरी नहीं है भाई, ये तो गलत है, इसका आंसर बी हो जाएगा, एक्सेप्ट साउंड कोलेटरल, इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। Whose signature is done on the one, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कई बार एग्जाम में आ चुका है, आपको शायद एग्जाम दिए तो पता ही होगा। एक रुपये के सिक्के में किसका होता है, आप लोग तो क्या मारते होंगे पता है, क्या मारिएगा बताइए, मार दीजिएगा गवर्नर ऑफ आरबीआई, यही मारिएगा, लेकिन याद रखना है एक रुपये का सिक्का जो होता है ना फाइनेंस सेक्रेटरी का, वित्त सचिव का सिग्नेचर होता है, याद रखिएगा, ठीक, एक रुपये वाला में काफ़ी कंफ्यूजन नहीं पता होता, गलती मार देते हैं लोग, अक्सर बी मार खा जाते हैं, गलत बात है। एक रुपये का सिक्का बोला भाई, वन रुपी नोट, नोट का बोला है, फाइनेंस सेक्रेटरी होता है इसमें, याद रखिएगा, स्टार मार्क कीजिए इसको, कंफ्यूज मत होइएगा। Decimal money system was started in, अच्छा जी, डेसिमल मनी सिस्टम किसमें शुरू किया, कब शुरू किया गया था ये बताइए। जब भारत आज़ाद हुआ था ना, उसका दस साल, ठीक दस साल के बाद ये डेसिमल मनी सिस्टम उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था, द-, दस साल के बाद तुरंत ये उन्नीस सौ सत्तावन मतलब decimal money system C. RBI के साथ संवैधानिक न्यूनतम और से अधिक और ऊपर वाणिज्यिक द्वारा आयोजित आरक्षित को कहा जाता है। The reserve held by commercial cover over and above the statutory minimum with RBI are called excess reserve बोलते हैं, अतिरिक्त भंडार बोलते हैं इसको। विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित प्रयास की प्रवृत्ति होती है उसे कहा जाता है foreign currency which has a tendency of quick migration is called. Foreign currency which has a tendency of quick migration is called, बताइए विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है उसे गर्म मुद्रा बोला जाता है, हॉट करेंसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों उसको? हॉट करेंसी बोलते हैं उसको, डी। चलिए बताइए लास्ट क्वेश्चन है, बैंकिंग लेन देन में ईसीएस क्या है? ईसीएस का सीधा सीधे फुल फॉर्म, फुल फॉर्म पूछ दिया है। ईसीएस इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस, क्या है? इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। पहला ऑप्शन क्या है? Access credit supervision, extra cash status, exchange clearing method, electronics clearing service. इसका आंसर हो जाएगा डी। ईसीएस का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरिंग सर्विस। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन पसंद आया होगा, ठीक है। तो इसका हम अलग से प्लेलिस्ट बना दे रहे हैं JSSC CGL ECONOMICS, ठीक है। ये पहला क्लास है, फिर रेगुलर बेसिस पर देखेंगे, बहुत समय अभी समय बचा हुआ है, दो तीन महीना बहुत है अभी। हर क्वेश्चन को देखिएगा तब बल्ले बल्ले हो जाइएगा। बस खाली मैथ और रीजनिंग आपको साइड से पढ़ते रहना, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और telegram इसका डाल देंगे पीडीएफ हम। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।